Hello friends, welcome back to my channel CA Deep GST tax knowledge. आज की वीडियो में हम देखेंगे कि अगर हम बिजनेस कर रहे हैं या प्रोफेशन कर रहे हैं तो हमको ऑडिट की रिक्वायरमेंट कब होती है, कब हमारी ग्रॉस रिसिप्ट या प्रोफेशनल रिसिप्ट तक क्रॉस करेगी जब हमको टैक्स ऑडिट करवाना मैंडेटरी हो जाएगा। तो हम उसको स्टार्ट करते हैं। तो कि as per section 44AB following person are compulsory required to get their accounts audit. Compulsory audit लिखा है, मतलब जो निम्न पर्सन दिखा बताए गए हैं उसको कंपलसरी ऑडिट करवाना पड़ेगा। तो किसको करवाना पड़ेगा? तो क्या पर्सन कैरिंग ऑन बिजनेस, कोई पर्सन है जो बिजनेस कैरिंग कर रहा है, if his total sales turnover और ग्रॉस रिसिप्ट, अगर उसकी सेल्स टर्नओवर या ग्रॉस रिसिप्ट कोई भी केस हो, in business for the year exceed और एक्सीड्स रुपीज़ वन करोड़, मतलब उससे बिजनेस से जो भी उसको ग्रॉस रिसिप्ट हो रही है, सेल्स या टर्नओवर हो रही है, वो एक करोड़ से अधिक हो जाती है, उस केस में उसको कंपलसरी ऑडिट करवाना पड़ेगा। ये किसकी बात हम कर रहे हैं? बिजनेस की बात कर रहे हैं। अगर कोई पर्सन बिजनेस कर रहा हो, ये, ये वर्ड पे आप ध्यान देना, अगर कोई पर्सन बिजनेस कर रहा है और उसकी कोई ग्रॉस रिसिप्ट, टर्नओवर या सेल्स रुपीज़ वन करोड़ से अधिक हो जाता है तो उसको कंपलसरी ऑडिट करवाना पड़ जाएगा। बट इसमें एक अमेंडमेंट किया गया था, इसमें एक प्रोविज़न ऐड किया गया था और उसके अनुसार क्या हो गया था कि अगर कोई भी पर्सन जो कि बिजनेस कर रहा है और उसकी जो भी ग्रॉस रिसिप्ट, टर्नओवर या सेल्स है वो वन करोड़ से अधिक है but up to ten crore तक है, वन करोड़ से अधिक है but up to ten crore तक है, और उस केस में यदि अगर उसके द्वारा जो भी बिजनेस किया जा रहा है उसमें अगर 95 परसेंट या उससे अधिक, 95% तो होना ही चाहिए या उससे अधिक, मतलब एटलीस्ट 95% जो उसका बिजनेस के जो भी ट्रांजैक्शन है, टोटल ट्रांजैक्शन, उस वो उसके 95% उसको अगर बैंकिंग चैनल के थ्रू किए जाते हैं तो उस केस में अगर आपका टर्नओवर भले ही वन करोड़ से अधिक है but up to ten crore तक है तो आपको ऑडिट करवाने की आवश्यकता नहीं है। उस केस में क्या हो जाएगा, अगर 95% अगर आपका टोटल ट्रांजैक्शन बैंकिंग चैनल के थ्रू हो रहे हैं तो उस केस में आपको ऑडिट कब करवाना पड़ेगा, जब आपकी ग्रॉस रिसिप्ट, टर्नओवर या सेल्स रुपीस दस करोड़ से अधिक हो जाएगी, उस केस में आपको कंपलसरी ऑडिट करवाना पड़ जाएगा। बट इसके साथ एक और सेक्शन भी ऐड किया गया था, वो है प्रिजम्पटिव टैक्सेशन। प्रिजम्पटिव टैक्सेशन के अंतर्गत सेक्शन 44AD जो कि बिजनेस पे एप्लीकेबल होता है और सेक्शन 44ADA जो कि प्रोफेशन पे एप्लीकेबल होता है।
तो सेक्शन 44AD के अनुसार क्या होता है कि कोई पर्सन है, उसकी अगर बिजनेस, वो अगर बिजनेस कर रहा है, क्योंकि सेक्शन 44AD है वो बिजनेस पे एप्लीकेबल होता है, प्रोफेशन पे एप्लीकेबल नहीं होता है। अगर कोई पर्सन है वो अगर बिजनेस कर रहा है, ठीक है, और वो पर्सन मतलब क्या, रेसिडेंट इंडिविजुअल, रेसिडेंट इंडिविजुअल हो गया, या तो फिर कोई एच यू एफ हो गई, या तो फिर रेसिडेंट पार्टनरशिप फर्म, बट इसमें भी लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप फर्म को इंक्लूड नहीं किया गया है। अगर कोई पर्सन है, पर्सन के अंतर्गत क्या इंक्लूड हो रहा है, रेसिडेंट इंडिविजुअल, एच यू एफ या तो कोई पार्टनरशिप फर्म, पर पार्टनरशिप फर्म में भी एल एल पी को एक्सक्लूड किया गया है। उस केस में अगर उसके द्वारा जो भी बिजनेस किया जा रहा है, उसके द्वारा जो भी बिजनेस किया जा रहा है उसकी ग्रॉस रिसिप्ट अगर वन करोड़ से अधिक है but up to two crore है, ठीक है, वन करोड़ से तो अधिक है but up to two crore है, तो उसकी जो भी ग्रॉस रिसिप्ट होगी उसका एट परसेंट प्रिजम्पटिव इनकम मान ली जाएगी, ठीक है। But section 44AD कब एप्लीकेबल होगा, जब आपकी gross receipt up to two crore rupees तक होगी। अगर टू करोड़ से एक्सीड हो जाते हो तो उस केस में सेक्शन 44AD एप्लीकेबल नहीं होगा। और सेक्शन 44AD किसके ऊपर एप्लीकेबल होगा, तो क्या इंडिविजुअल पे एप्लीकेबल होगा, एच यू एफ पे एप्लीकेबल होगा और एक पार्टनरशिप फर्म पे एप्लीकेबल होगा। बट उसमें भी अगर लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप फर्म है तो उसके ऊपर सेक्शन 44AD एप्लीकेबल नहीं होगा। अब सेक्शन 44AD में ये बताया जाता है कि अगर आपकी gross receipt up to two crore तक है, मतलब टू करोड़ से अधिक नहीं है, तो जो भी आपकी इनकम होगी उसका एट परसेंट आपकी इनकम मान ली जाएगी और उसकी के ऊपर टैक्स रेट एप्लीकेबल हो जाएगा। बट इसमें भी एक प्रोविज़ो ऐड किया गया था कि अगर आपकी जो भी ग्रॉस रिसिप्ट टर्नओवर या सेल्स है वो अगर बैंकिंग चैनल के थ्रू हो रहा है और बैंकिंग के थ्रू हो रहा है, बैंकिंग के थ्रू हो रहा है मतलब जो भी आपकी ग्रॉस रिसिप्ट है वो अकाउंट पे ही चेक के द्वारा हो रही है या अकाउंट पे पे ही बैंक ड्राफ्ट के द्वारा हो रही है या ई सी एस के थ्रू हो रही है, मतलब बैंकिंग चैनल के माध्यम से हो रहा है, तो उस केस में आपकी जो भी ग्रॉस रिसिप्ट टर्नओवर या सेल्स होगा उसका सिक्स परसेंट आपकी इनकम मान ली जाएगी और उसी के ऊपर tax applicable tax rate applicable हो जाएगा। फिर अपन बात करते हैं सेक्शन 44AD, क्योंकि 44 ए ए डी जो है वो बिजनेस पे एप्लीकेबल होता है और सेक्शन 44ADA वो प्रोफेशन पे एप्लीकेबल होता है। तो प्रोफेशन के केस के अंदर क्या है, क्योंकि अपन अब जब सेक्शन 44AB पढ़े तो उसमें हमने देखा कि किसी भी पर्सन को ऑडिट करवाना पड़ जाएगा अगर उसकी जो ग्रॉस रिसिप्ट है वो वन करोड़ से अधिक है। वैसे ही सेक्शन 44AB में प्रोफेशन की भी एक लिमिट दी गई है। अगर कोई भी पर्सन, अगर वो कोई प्रोफेशन कर रहा है, प्रोफेशन में भी कुछ प्रोफेशन है जो बता दिए गए हैं, जैसे कि वो अकाउंटेंसी सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं या डॉक्टर है या सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर डेवलपर है एक्सेट्रा। अगर कोई वो प्रोफेशनल सर्विस प्रोवाइड कर रहा है और उसको जो भी रिसिप्ट हो रही है वो अगर 50 लाख से अधिक है, जो भी रिसिप्ट हो रही है वो प्रोफेशनल रिसिप्ट हो रही है वो अगर 50 लाख से अधिक है तो उस केस में उस पर्सन को भी कंपलसरी ऑडिट करवाना पड़ जाएगा। बट जैसे सेक्शन 44AD business के केस में एप्लीकेबल होता है, वैसे ही सेक्शन 44ADA profession में के केस में एप्लीकेबल होता है। उसके अनुसार अगर आपकी जो भी प्रोफेशनल रिसिप्ट है वो यदि अप टू 50 लाख तक है, 50 लाख से अधिक होगा तो आपको कंपलसरी ऑडिट करवाना है, but up to 50 lakh तक है तो उस केस में क्या हो जाएगा कि जो भी आपकी रिसिप्ट है उसका 50% आपकी इनकम मान ली जाएगी और उसी के ऊपर एप्लीकेबल टैक्स रेट से टैक्स एप्लीकेबल हो जाएगा। अब जो सेक्शन 44ADA है वो कौन से बिजनेस पे एप्लीकेबल होगा, तो कि लीगल हो गया, मेडिकल प्रोफेशन पे एप्लीकेबल होगा, लीगल हो गया, मेडिकल हो गया, इंजीनियरिंग और आर्किटेक्चरल सर्विस हो गई, अकाउंटेंसी हो गई, टेक्निकल कंसल्टेंसी हो गया, इंटीरियर डेकोरेशन हो गया, any other profession as notified by CBDT। मतलब इसके ऊपर सेक्शन 44ADA applicable हो जाएगा। और वो कौन किसके ऊपर एप्लीकेबल होगा, तो कि ये इंडिविजुअल पे और पार्टनरशिप फर्म, इसमें भी एलएलपी को एक्सक्लूड किया गया है। तो इसमें एक प्रोविज़न क्या बता रहा है कि in case of person adopting the provision of section 44ADA, अगर कोई पर्सन सेक्शन 44ADA को एडॉप्ट करता है, income will be computed on presumptive basis, मतलब जो भी इनकम होगी वो प्रिजम्पटिव बेसिस पे कैलकुलेट की जाएगी। That is 50% of total gross receipt of the profession, मतलब जो भी उसकी प्रोफेशन की रिसिप्ट होगी उसका एटलीस्ट 50%, 50% तो आपको लेना ही है, उतनी आपकी इनकम मान ली जाएगी। आप चाहो तो 50% से अधिक भी इनकम मान सकते हो, बट 50% तो आपको कंपलसरी लेनी ही होगी। अब जो भी सेक्शन 44AD जो कि बिजनेस पे एप्लीकेबल है और सेक्शन 44ADA जो कि प्रोफेशन पे एप्लीकेबल है, उसमें जो परसेंटेज दर्शाए गए हैं, जैसे बिजनेस के केस में 8% अगर आप कैश में ट्रांजैक्शन हो रहे हैं आपके बिजनेस में, और अगर बैंकिंग चैनल के थ्रू हो रहे हैं तो 6%, और वैसे ही सेक्शन 44ADA के अंतर्गत आपकी जो भी प्रोफेशनल रिसिप्ट है उसके 50% एक निर्धारित परसेंटेज कर दिए गए हैं, उसी के अनुसार टैक्स रेट, उसी के अनुसार आपकी इनकम मान ली जाएगी और उसी के ऊपर टैक्स कैलकुलेट किया जाएगा।
बट अगर कोई पर्सन है वो उससे जो भी परसेंटेज एक्ट के अंतर्गत निर्धारित किए गए उससे अगर कम हम अपनी इनकम शो कर रहा है, जैसे बिजनेस के केस में केस में अगर एट परसेंट अगर वो कैश में ट्रांजेक्शन कर रहा है और एट परसेंट से कम अपनी इनकम दर्शाता है, या अगर बैंकिंग चैनल के थ्रू अगर कोई पर्सन बिजनेस कर रहा है उसमें सिक्स परसेंट की परसेंटेज दिए गए हैं, अगर सिक्स और वो सिक्स परसेंट के अपनी जो भी ग्रॉस रिसिप्ट है उसके सिक्स परसेंट से कम अगर इनकम शो कर रहा है तो उस केस में उस पर्सन को कंपलसरी ऑडिट करवाना पड़ जाएगा। और प्रोफेशन के केस में भी अगर कोई पर्सन है वो अगर फिफ्टी परसेंट से कम अपनी इनकम शो कर रहा है तो उस केस में भी वो जो भी प्रोफेशनल सर्विस प्रोवाइड कर रहा है उस पर्सन को कंपलसरी टैक्स ऑडिट करवाना पड़ जाएगा। तो आज के वीडियो में हम अपन क्या देखें, अपन section forty four A B, forty four A D and A D A के बारे में अपन पूरा नॉलेज गेन किए हैं। और उसका अगर हम क्रस निकालें तो एक्स एज पर उसका अगर हम क्रस करें, उसका पूरा समराइज़ करते हैं दो मिनट में, तो सेक्शन 44AB क्या बोलता है कि अगर पर्सन की अगर पर्सन बिजनेस कर रहा है और उसकी ग्रॉस रिसिप्ट अगर रुपीज़ वन करोड़ से अधिक है तो उस केस में उसको कंपलसरी ऑडिट करवाना पड़ जाएगा। बट इसके अंदर एक प्रोविज़न ऐड हुआ है और उसके अनुसार अगर कोई पर्सन बिजनेस कर रहा है और उसकी ग्रॉस रिसिप्ट अगर वन करोड़ से अधिक है बट अप टू टेन करोड़ तक है, ठीक है, अप टू टेन करोड़ तक है और उसके द्वारा जो भी बिजनेस किया जा रहा है उसमें जो भी ट्रांजेक्शन किए जा रहे हैं तो टोटल ट्रांजेक्शन का नाइन्टी फाइव परसेंट अगर कम से कम, मतलब नाइन्टी फाइव परसेंट तो होना ही चाहिए, ठीक है, नाइन्टी फाइव परसेंट से अधिक हो सकता है पर नाइन्टी फाइव परसेंट से कम नहीं, कम से कम नाइन्टी फाइव परसेंट ट्रांजेक्शन उसके बैंकिंग चैनल के थ्रू हो रहे हैं तो उस केस में ये जो वन करोड़ की जो लिमिट है उसको टेन करोड़ तक कर दिया गया है, मतलब अप टू टेन करोड़ तक होगा तो आपको ऑडिट करवाने की ज़रूरत नहीं है। और अगर टेन करोड़ से अधिक होगा ऐसे ऐसे केस में तो उस केस में आपको कंपलसरी ऑडिट करवाना पड़ जाएगा। और इस सेक्शन 44AB में प्रोफेशनल की भी एक टैक्स ऑडिट लिमिट बताई गई है। अगर जो भी प्रोफेशनल रिसिप्ट हो रही है वो अप टू रुपीज़ वो अगर 50 लाख से अधिक हो जाती है तो उस केस में जो भी उसकी प्रोफेशनल रिसिप्ट हो रही है वो अगर 50 लाख से अधिक हो जाती है तो उस केस में उस पर्सन को कंपलसरी ऑडिट करवाना पड़ जाएगा। But section 44AD presumptive taxation जो कि बिजनेस के लिए एप्लीकेबल है उसके अनुसार अगर कोई पर्सन बिजनेस कर रहा है और उसकी जो ग्रॉस रिसिप्ट है वो अप टू टू करोड़ तक है, मतलब दो करोड़ से अधिक नहीं होना चाहिए। अगर दो करोड़ से अधिक होगा तो आपको कंपलसरी ऑडिट करवाना पड़ेगा। और अगर कंपलसरी ऑडिट के केस में अगर आप लोग नहीं आ रहे हो, अगर वो पर्सन नहीं आ रहा है, इसका मतलब क्या हुआ, अप टू टेन करोड़ तक उसको छूट मिल जाएगी। और अप टू टेन करोड़ तक की छूट उसको पर्सन को कब मिलेगी, जब उसके द्वारा जो भी बैंकिंग जो भी बिजनेस किया जा रहा है उसका एटलीस्ट 95 परसेंट ट्रांजेक्शन उसके द्वारा बैंकिंग चैनल के थ्रू किए जा रहे हैं, तो उस केस में उस पर्सन के जो भी ग्रॉस रिसिप्ट होगी, जो बिजनेस कर रहा है उसकी जो भी ग्रॉस रिसिप्ट होगी वो अप टू रुपीज़ टेन करोड़ तक होगी, तो उसको ऑडिट करवाने की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। और जैसे ही टेन करोड़ से अधिक जाएगा उसको कंपलसरी ऑडिट करवाना पड़ जाएगा। बट सेक्शन 44ADA के अंतर्गत अगर कोई पर्सन है बिजनेस कर रहा है और उसकी ग्रॉस रिसिप्ट अगर अप टू टू करोड़ तक है, तो अगर वो कैश में ट्रांजेक्शन कर रहा है तो उस केस में एट परसेंट उसकी प्रिजम्पटिव इनकम मान ली जाएगी। और अगर वो बैंकिंग चैनल के थ्रू अगर कोई ट्रांजेक्शन कर रहा है तो उस केस में सिक्स परसेंट के हिसाब से उसकी प्रिजम्पटिव इनकम मान ली जाएगी। वैसे ही अगर कोई प्रोफेशन कर रहा है तो उस केस में क्या हो जाएगा, अगर कोई व्यक्ति है जो प्रोफेशन कर रहा है उसकी अगर जो भी ग्रॉस रिसिप्ट है, प्रोफेशनल रिसिप्ट है, वो up to rupees fifty lakh तक है तो उसके फिफ्टी परसेंट उसकी प्रिजम्पटिव इनकम मान ली जाएगी और उसी के उसी के ऊपर टैक्स कैलकुलेट किया जाएगा। अगर कोई पर्सन प्रिजम्पटिव टैक्सेशन के अंतर्गत जो भी रेट बताया गया है, for example six percent, for example नहीं, वो एक्ट में दिया ही गया है six percent, eight percent and fifty percent, उससे कम अपनी इनकम शो करना चाहता है तो उस केस में उस पर्सन को कंपलसरी ऑडिट करवाना पड़ जाएगा। ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe ज़रूर करिएगा। Thank you for watching.